नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एकेडमी में। देखिए एग्जाम क्रैकर नोट्स पे हम बात कर रहे हैं, एग्जाम क्रैकर जो क्वेश्चन है उन पर बात कर रहे हैं और 50 क्वेश्चन हम 10 मिनट्स में कवर कर रहे हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए, कल का लास्ट क्वेश्चन था, सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? राय बहादुर दयाराम साहनी ने। अब देखिए, सिंधु सभ्यता जो है रेडियो कार्बन जो विधि है सी फोर्टीन के आधार पर, इस पद्धति के आधार पर जो सिंधु सभ्यता की हड़प्पा सभ्यता जिसे भी कहते हैं, उसकी जो सर्वमान्य तिथि है वो 2400 ईसा पूर्व यानी बीसी से लेके 1700 बीसी तक मानी गई है, ठीक है ना। 2400 बीसी से 1700 बीसी तक मानी गई है, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं आज का जो क्वेश्चन है। देखिए, आज का क्वेश्चन है, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल कहाँ खोजे गए हैं? ध्यान रखें, हड़प्पा सभ्यता के सबसे ज़्यादा स्थल जो खोजे गए हैं वो गुजरात राज्य में खोजे गए हैं, ध्यान रखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, सिंधु सभ्यता के बंदरगाह लोथल और सुतकोटड़ा, सुतकोटड़ा, ठीक है ना। तो कहाँ कहाँ है ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना है, लोथल कहाँ पे है और सुतकोटड़ा कहाँ पे है। देखिए, जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य किस हड़प्पन स्थल से प्राप्त हुए हैं? ध्यान रखें, तो ये हुए कालीबंगन है। ये क्या है? कालीबंगन, ठीक है ना, कालीबंगन। आपने बताना है कालीबंगन किस राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंधु सभ्यता में मुख्य फसल थी गेहूं और जो मुख्य फसल थी, ध्यान रखें एग्जाम में सीधे पूछा जाता है। किस स्थल से प्राप्त अन्नागार संभवतः सैन्धव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी, तो ध्यान रखें वो है अन्नागार मिला था मोहनजोदड़ो से मिला था अन्नागार, ठीक है ना। बृहद स्नानागार किस हड़प्पा स्थल से, ये भी मोहनजोदड़ो से मिला है, ठीक है, ध्यान रखें, सीधे एग्जाम में बनता है तो कंफ्यूजन का कोई चांस ही नहीं है, ध्यान रखें। किस स्थल से एक सील पर तीन मुख वाले देवता अर्थात पशुपतिनाथ की मूर्ति मिलती है? मोहनजोदड़ो से, ध्यान रखें। नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति किस हड़प्पा स्थल से मिलती है? वो भी मोहनजोदड़ो से मिलती है, ध्यान रखें। तो मोहनजोदड़ो से नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति और पशुपतिनाथ की मूर्ति भी यहीं से मिलती है, ठीक है। सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी थी? भाव चित्रात्मक, ठीक है ना, भाव चित्रात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंधु सभ्यता के लोग नगरों और घरों के विन्यास की कौन सी पद्धति अपनाई इन्होंने? ग्रिड पद्धति अपनाई, ठीक है ना। ग्रिड के रूप में इन्होंने क्या किया? नगरों और घरों की स्थापना की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सैंधववासी मिठास के लिए क्या प्रयोग करते हैं? शहद, शहद, ठीक है ना, शहद का इस्तेमाल करते थे। किस किन स्थलों से सैंधवकालीन घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं? तो घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं सुतकोटड़ा, कालीबंगन और लोथल से, ठीक है ना, लोथल, कालीबंगन, सुतकोटड़ा से मिले। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिंधु सभ्यता में किस देवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी? मातृदेवी, ध्यान रखें, मातृदेवी की उपासना ये लोग करते थे, ठीक है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू।
अब सिंधु सभ्यता के जो स्थल हैं और उत्खननकर्ता कौन है, इन पर कोई थोड़ा सा प्रकाश डाल लेते हैं। हड़प्पा जो नगर था वो राय बहादुर दयाराम साहनी एवं माधव स्वरूप ने इसे खोजा था, 1921 में खोजा था। वर्तमान में ये पाकिस्तान में है, ठीक है ना, पाकिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट जो था मोहनजोदड़ो, राखलदास बनर्जी ने खोजा था 1922 में, ये भी वर्तमान में पाकिस्तान में है, लरकाना में है सिंध के, ठीक है ना। चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो गोपाल मजूमदार ने इसे खोजा था 1931 में खोजा था और ये वर्तमान में सिंध प्रांत पाकिस्तान में, ठीक है ना। रंगपुर, जो रंगपुर है, रंगपुर खोजा था रंगनाथ राव ने उन्नीस सौ तिरपन। और जो रंगपुर आपका है वो है आपका गुजरात, काठियावाड़ जिला। आपको ये बताना है कि कालीबंगन जो है ना, जिसकी हम बात कर चुके हैं पहले, राजस्थान का एक हनुमानगढ़ जिला है, इसकी खोज कब और किसने, उत्खनन करता कौन थे इसके, आपने ये बताना है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रोपड़, रोपड़ जो आपका पंजाब का है, यज्ञदत्त शर्मा, इन्होंने खोज की थी, उत्खनन किया था उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है ना, रोपड़ की, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट है लोथल। लोथल काफ़ी बार पूछा जाता है, रंगनाथ राव ने की थी उन्नीस सौ पचपन छप्पन, लोथल है गुजरात में, ठीक है। ये अभी हम बंदरगाह पर भी चर्चा कर चुके हैं। इसमें आलमगीरपुर यज्ञदत्त शर्मा ने की थी उन्नीस सौ अट्ठावन में। तो आले आलमगीरपुर कहाँ पे है? यूपी में। यूपी का मेरठ जो है ना, मेरठ जो जिला है वहाँ स्थित है आलमगीरपुर, ठीक है। सुतकांग गेंडोर, सुतकांग गेंडोर की खोज किसने की थी? ये की थी ऑरेंज स्टाइल, ऑरेंज स्टाइल ने, इसमें थोड़ा सा करेक्शन है, ऑरेंज स्टाइल ने की थी। और साथ ही साथ किसने की थी? जॉर्ज डेल्स ने की थी, जॉर्ज डेल्स ने की थी, ठीक है ना। ऑरेंज स्टाइल और जॉर्ज डेल ने की थी 1927 एवं उन्नीस सौ बासठ में की थी। और कहाँ पे है ये? सुतकांग गेंडोर पाकिस्तान में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धौलावीरा रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी 1990 में, ठीक है ना। धौलावीरा की खोज रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी। और जो धौलावीरा आपका है वो गुजरात में। आपने ये बताना है कि रविंद्र सिंह बिष्ट ने एक अन्य स्थल की खोज की थी, वह कौन सा है और कब इसकी खोज की थी और कहाँ पर ये है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उत्तराखंड से संबंधित है रविंद्र सिंह बिष्ट। नेक्स्ट देखिए, किसने आर्यों का मूल स्थान, निवास स्थान मध्य एशिया का माना? तो ध्यान रखें, अब हम मैक्स मूलर ने माना था। आर्य क्या थे? वैदिक सभ्यता की बात हो रही है और वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है, ध्यान रखें, एक तो ऋग्वैदिक काल, एक उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल है 1500 से 1000 ईसा पूर्व, ध्यान रखें बीसी, ठीक है। और जो उत्तर वैदिक काल है वो 1000 से 600 ईसा पूर्व, ठीक है ना, ध्यान रखें 1500 से 1000 ईसा पूर्व कौन है?
ऋग्वैदिक काल, और 1000 से 600 ईसा पूर्व कौन सा है? उत्तर वैदिक काल, ठीक है। मैक्स मुलर ने यह कहा कि आर्यों का मूल स्थान कहाँ पे है? मध्य एशिया है। आर्यों की भाषा थी संस्कृत थी आर्यों की भाषा, ठीक है, आर्य संस्कृत थी आर्यों की भाषा। आर्यों की जो प्रशासनिक इकाइयाँ थी वो कितने भागों में बटी थी? तो ध्यान रखिए आर्यों की प्रशासनिक इकाइयाँ कुल पाँच भागों में बटी थी। किसमें बटी थी? पाँच भागों में। तो सबसे पहले इसमें कुल था, फिर ग्राम था, विष था, फिर ठीक है ना विष, और फिर जन्म, जन था, जन, और फिर राष्ट्र था, ठीक है ना, राष्ट्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वैदिक काल में राजा को सलाह देने वाली संस्था कौन थी? सभा और समिति। ध्यान रखें, सभा और समिति क्या करती थी वैदिक काल में? सलाह देने के लिए थी। वैदिक काल में युद्ध के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? तो युद्ध के लिए जो शब्द का प्रयोग किया जाता था वो किया जाता गविष्टि। ध्यान रखें, गविष्टि का प्रयोग, इसका मतलब होता था गायों की खोज, गायों के लिए युद्ध होता था, गायों की खोज इसका तात्पर्य था गविष्टि। देखिए, दस राज युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के किस मंडल में मिलता है? तो सातवें मंडल में मिलता है, ठीक है ना। दस राज युद्ध का जो उल्लेख मिलता है वो ऋग्वेद के दसवें मंडल में मिलता है। अब देखिए, दस राज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? रावी नदी के। आपने ये बताना है कि रावी नदी का प्राचीन नाम क्या था, है ना, प्राचीन काल में रावी नदी का नाम क्या था। और ये युद्ध लड़ा गया जो नदी के तट पर सुदास एवं दस जनों के बीच लड़ा गया, इसमें सुदास विजयी हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऋग्वेद के किस मंडल में चतुर्वर्ण यानी चार वर्णों का ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र का उल्लेख मिलता है? दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में बार बार पूछा जाता है ये एग्जाम में। उपनिषदों की संख्या कितनी है? 108 है, ध्यान रखें, ठीक है ना, उपनिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वैदिक काल में जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिला को क्या कहा जाता था? ध्यान रखें, तो जो महिला अविवाहित रहती थी उसे क्या कहते थे? अमाजू। ध्यान रखें, अमाजू। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है बार बार। आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन एवं कृषि। आर्यों का प्रिय पशु क्या था? घोड़ा। ध्यान रखें। आर्यों के प्रिय देवता इंद्र। ध्यान रखें, इंद्र। आर्यों द्वारा खोजी गई धातु कौन सी थी? लोहा, ठीक है ना, लोहा आर्यों द्वारा खोजी गई धातु थी, ठीक। वैदिक काल में ध्यान रखें, वैदिक काल में व्यापार हेतु दूर दूर जाने वाले व्यक्ति को क्या कहते थे? ध्यान रखें, वैदिक काल में जो व्यापार था वो दूर दूर कोई व्यक्ति जाता था उसे क्या कहते थे? पणी। क्या कहते थे? पणी। ध्यान रखें, एग्जाम में पूछा जाता है बार बार। वैदिक काल में उल्लेखित सभी नदियों में सबसे महत्वपूर्ण तथा पवित्र नदी किसे माना गया है? सरस्वती को। ध्यान रखें। ऋग्वेद में गंगा नदी का कितने बार उल्लेख किया गया है? एक बार। ध्यान रखें, गंगा नदी का कितने बार उल्लेख किया गया है? एक बार। और सिंधु नदी का सबसे ज़्यादा बार हुआ है, किसका? सिंधु नदी का, ठीक है ना। यमुना का उल्लेख तीन बार हुआ है, ठीक है, ऋग्वैदिक काल में, और सबसे ज़्यादा उल्लेख जिसका वह सिंधु नदी का, ध्यान रखें, काफ़ी महत्वपूर्ण है।
एग्जाम में पूछा जाता है। अगला सवाल देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे प्राचीन दर्शन कौन सा है? तो सांख्य दर्शन। कौन सा है? सांख्य दर्शन। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? मुंडक उपनिषद से लिया गया, मुंडकोपनिषद से, ठीक है ना। महाभारत का पुराना नाम क्या है? जय संहिता है, ठीक है। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? कपिल, ठीक है ना, कपिल मुनि थे सांख्य दर्शन के, ध्यान रखें कपिल सांख्य, ठीक। न्याय दर्शन के प्रवर्तक गौतम, ठीक है ना, महर्षि गौतम थे। पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? जैमिनी थे, ठीक है ना, जैमिनी थे पूर्व मीमांसा दर्शन के, ठीक है ना। अब आपको ये बताना है कि जो उत्तर मीमांसा थे, उत्तर मीमांसा दर्शन के जो जनक थे वो कौन थे, ठीक है ना, उत्तर मीमांसा, उत्तर मीमांसा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोलह महाजनपदों की जानकारी हमें किस बौद्ध ग्रंथ से मिलती है? अंगुत्तर निकाय। किससे मिलती है? अंगुत्तर निकाय, ठीक है ना। तो ये आज के क्वेश्चन थे, इनके आंसर जो पूछे गए उनके आंसर भी दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते रहिएगा इससे।